बड़ी खबर है, उदयपुर हत्याकांड पर केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत का बयान आया है। शिकायत करने पर कन्हैया को सुरक्षा नहीं मिली थी। कन्हैया को गिरफ्तार क्यों किया गया था? कन्हैया की हत्या का दोषी अगर कोई है तो वो गहलोत सरकार भी है, ये कहना है गजेंद्र सिंह शेखावत का।
इन हत्यारों के जो मानसिकता है, मोटरसाइकिल के नंबर से लेकर के उनके पाकिस्तान यात्रा के जो सूत्र मिले हैं, ये स्पष्ट दिखाई देता है कि केवल एक व्यक्ति का ऐसी की प्रतिक्रिया स्वरूप किया गया घटना नहीं है, ये सोची समझी साजिश के तहत हुई है। और पिछले दिनों जिस तरह से राजस्थान में करौली से के बाद में भीलवाड़ा, भीलवाड़ा के बाद में भीलवाड़ा, उसके बाद में जोधपुर, इन सब घटनाओं को यदि कनेक्ट करके देखा जाए, बार बार हमने ये कहा था कि ये जो मानसिकता राजस्थान में पनप रही है, इसके पीछे कौन लोग हैं, कौन इनको पल्लवित पोषित कर रहा है, कौन इस तरह की मानसिकता को खाद और पानी दे रहा है, इसकी समग्रता के साथ में एक होलिस्टिक जांच होनी चाहिए और ताकि ऐसी मानसिकता को यहीं इसी स्तर पर रोका जा सके, क्रश किया जा सके। लेकिन दुर्भाग्य से बार बार कहने के बावजूद भी फौरी तौर पर कार्रवाई करके हर बार छोड़ दिया गया। एक पोस्ट डालने पर मैं आपके सामने एक फर्क रखना चाहता हूं। एक पोस्ट डालने पर एक व्यक्ति को उठा करके तुरंत जेल के सीखचों के पीछे में डाल दे पीछे डाल दिया जाए और खुलेआम ऐलानिया धमकी देने वाले व्यक्ति जो पुलिस की प्रेजेंस में धमकी दे रहा है कि जीभ काट देंगे, शरीर काट देंगे, टुकड़े टुकड़े कर देंगे, उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं की जाए, उसको मुकदमा दर्ज होने के बाद में भी दस दिन तक उसको गिरफ्तार नहीं किया जाए और जिस तरह से गिरफ्तार किया जाए उसका वीडियो और गिरफ्तार करने के बाद में उसको जिस तरह से ले जाकर के घर छोड़ा गया, उन दोनों के वीडियो को देखेंगे तो ये मानसिकता इस बात को प्रदर्शित करती है कि इस तरह के लोगों को, इस तरह की मानसिकता को अपने वोट बैंक को साधने के हित में कौन प्रश्रय दे रहा है। और जो लोग प्रश्रय दे रहे हैं, समाज उनको बहुत स्पष्टता के साथ में देख रहा है और उनके साथ में निश्चित रूप से समाज समय आने पर अपने हिसाब से, इस लोकतांत्रिक व्यवस्था के हिसाब से कार्रवाई करेगा।
तो बीजेपी लगातार पुलिस की कार्यशैली पर सवाल खड़े कर रही है और साथ ही राजस्थान सरकार को लेकर भी कई सवाल खड़े किए जा रहे हैं।